तो दोस्तों आप सबको मैं बता दूं कि NTPC green energy IPO बहुत ही जल्द खुलने वाला है। या दोस्तों, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है कि सूत्रों ने बताया है कि कंपनी आगामी 11 नवंबर को अपना आरएचपी SEBI के पास जमा करा सकती है। दोस्तों यह न्यूज आप मनी कंट्रोल की वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। दोस्तों अगर सोमवार 11 नवंबर को आरएचपी दाखिल करने का मतलब होगा कि जिन लोगों ने शुक्रवार 8 नवंबर तक एनटीपीसी के शेयर खरीदे हैं उन्हें ही एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी के आईपीओ में शेयर धारक कोटा के लिए योग्य माना जाएगा। मतलब कि जैसे आज सैटरडे और संडे तो बंद था, तो फ्राइडे तक जिन्होंने भी इसका एनटीपीसी का शेयर बाई किया था वही अब शेयर धारक कोटा, shareholder quota में एलिजिबल हो पाएंगे। तो आपने देख लिया कि अगर 11 नवंबर को SEBI आरएचपी फाइल दाखिल कर देती है तो 8 नवंबर तक जिन लोगों ने एनटीपीसी का शेयर खरीदा है वही एलिजिबल होंगे शेयर धारक कोटा। ये तो अब समझ में आ गया। बात आगे करें तो कंपनी को हाल ही में मार्केट रेगुलेटर SEBI से दस हज़ार करोड़ रुपए के आईपीओ के लिए अंतिम मंजूरी मिली है। इसने 18 सितंबर 2024 को आईपीओ के लिए ड्राफ्ट डॉक्यूमेंट दाखिल किए थे, है ना। दोस्तों आपको बता दें कि इस आईपीओ में सबसे ज़्यादा सवाल shareholder quota का पूछा जा रहा है, क्योंकि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे लिखा है कि NTPC green energy IPO में शेयर धारकों का कोटा भी होगा, इसलिए जिनके पास आरएचपी दाखिल करने की तारीख तक एनटीपीसी के शेयर है वे आईपीओ में शेयर धारक कोटे से भाग ले सकते हैं। शेयर धारकों के कोटे के अलावा आईपीओ में कंपनी के कर्मचारियों के लिए भी कोटा होगा। इतना ही नहीं, कर्मचारियों के बाकी शेयर धारकों के मुकाबले कुछ डिस्काउंट में शेयर दिए जा सकते हैं। तो ये तो हो गया एनटीपीसी ग्रीन के shareholder quota की बात। आगे इसके आज हम करंट gmp की बात करें दोस्तों तो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, अनुमान लगाया जा रहा है कि इसका प्राइस एक सौ बीस रुपए से एक सौ पच्चीस रुपए हो सकता है। वहीं इसका gmp जो करंट मार्केट में अभी ट्रेंड कर रहा है वो बाईस रुपए है, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। lot size कितना होगा वो अभी अपडेट नहीं हुआ है, जैसे ही आरएचपी फाइल हो जाएगा यहाँ पर आपको अपडेट मिल जाएगा। allotment का चांस है बाईस नवंबर तक और अठारह नवंबर से इक्कीस नवंबर के बीच में यह आईपीओ आ सकता है। मतलब आरएचपी फाइल जब हो जाता है उसके साथ, मतलब जब आईपीओ आने वाला रहता है तो उससे सात दिन पहले आरएचपी फाइल होता है। तो अगर ग्यारह तारीख को होगा तो अठारह तारीख को यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिख रहा है कि यह आईपीओ खुल जाएगा। तो यह रहा अभी तक का अपडेट। आप लोग वीडियो को लाइक करिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।